हेलो फ्रेंट्स, मेरे युट्व चैनल एक्ता नॉलिच इंदी में आपका स्वागत है फ्रेंट्स, मैं आज आप में लिए बहुत अच्छा वीडियो लेकिया है ये वीडियो जो है ये CISF ADCOSTABLE जी है CISF ADCOSTABLE MINISTRIAL की जो वेरकेंशी निकली थी मार्च 2019 मेंже जी हमार 2019 में निकली थी वह जिसके की आप लोगों के फीसकल होबते जुलाई में तो मैं आप लोग को पताता हूँ कि बहुत बचे परिसान थे चब से फीसकल होगे कि जब कशे रेटररर्ण एक्जाम लिए तो इसकी कोई सर आपको कैसे प्रता लगी कहा से पता लगी बस जो मैं कह रहा हूं कि इस देट को एकजाम होंगे बिल्कुल किरा है आपके एकजाम एटी, अबीन काची केसे अभी नहीं आपी नोपिकेशन आपको बाद में आएगा खिक है तो एकजाम के क्या डेट है कैसे है और फीमेल जी हां, मेल फीमेल इसमें दोनों ने ही अप्लाई किया था और जो इसकी अप्लाई डेट थी वो मार्स 12 और निस थी इसके फिसकल जो आप लोग के हुए थे पीटी पीएश्टी आप सभी लोग को पता होगा कि जुलाई में जो इसके फिसकल हुए थे जुलाई में फिसकल हुए थे और काफी लागों बच्चों ने इसमें मतलब काफी बच्चों ने इस एकजाम को दिया था, यह एक्जाम बहुत ही मतलब कंप्टिटी रहने वाला, बहुत ही मतलब इसमें आपको गम्पीटिशन स्था करना पड़े तो प्रिप्रेशन करते रहिए मैं आप लोगों से गूंगा ठीक है और आलोगर इंडिया यानि कि पूरी की पूरी विजन्सी आलोगर इंडिया में इनके सेंटर पढ़ने वाले और जो सबसे इंपोर्टेंट चीज है आप लोगों की एक्जाम डेट जिसके के लिए बहुत जादा परिशान थे क्योंकि जो असरी प्रिप्रेशन की त्यारी होती रिटन की वो एक्जाम को देखते वे उसकी स्पीड काफी बढ़ जाए जदी सीम गालता है तो इसले मैं आप लोगती एक्जाम लेट निकालके नेखिया हूँ जो सबसे पहले कि मैं आपको बदादू एक्जाम आपके श्टार्ट होगे वो 26-4-2020 जी हाँ जो फर्स्ट फेस जो होगा वो एक्जाम का आप रोकर 26-4 यानि कि 26 अप्रेल थीक है 26 अप्रेल 2020 में आपनों का फर्स्ट एक्जाम होग तो बहुत से लोग भी confused हो हो रहे होगे साहित क्या है फर्स्ट फेस, इसा तो नहीं है कि वहीं मेरा जी एक पूर्स्ट फेस में हो और रीजनिंग फेस में एसा नहीं है मैं आप लोगों को बताद नो है कि बच्चे जो मैने आप लोगों को बदा आब बहुत जादा प्र चार लाग बच्चे हैं, तो इनका एक date में exam नहीं हो सकता तो मतलब, कुछ सीथे, कुछ बच्चे जो हैं, फर्स्ट पैस में उनका exam होगा हीक है, और कुछ लोगों को exam Schulography वोगा, सेकिंड फेस में होगा, कुछ लोगों को exam chamusch को होगा और कुछ लोग एक्जाम रोगा वो फॉर्थ फेस में आनि की सत्रा पांच 200,20 को हूगा तो इसमें बहुत सो लोग ऐसा मस्तोच लेता है, फिर्ष पेसमें जो एक्जाम पेपर आएगा वो सेकंड पेसमें आएगा, थर्ड पेसमें फूर्थ पेसमें ऐसा नहीं है, आप लोगों की चार एक्जाम सीट बनेगी, जी हाँ, एक्जाम सीट A, B, C, B, इसी परगार से आ अबने पहले पहले का नियुक्त भी उन्दाफ के लिए हूस्ट एनी जॉन्स पर यहां पना सबसких घ्सामिटर साथ waterfall पोने इस खीड नोग पर हैं जो होगए वो 177 अपनी ने और बाप टो는데요 आलोबर अंडिया में एक चाह्मिनेशन सेंटर हो जो आपका निकलेगा वो आपको CISF की वेबसाइट से ही निकलेगा जहां से आप तक आप अभी तक कोई भी एक्जामिनेशन के एडिमेट कार्ट निकालते आए हैं www.cisfrecp.im इसी वेबसाइट चहीं आप लोगके एक्जामिनेशन से कार्ट निकलेगा एडिमेट का ठीक है और जो आपके जो एक्जाम होंगे वो में आप लोगको बता दूँ अभी तक तो आप लोगको चानकारी हो चुपी होगी ऑफ्लाइन ही एक्जाम होने हैं जाने हैं जाने कि प बता दूँ कि एडमीट काड और आईडी प्रूफ लेके जाना पुड़ेगा तो इसका वीडियो में आप लोग को बना दूँगा जब भी जैसे ही आप लोग के एडमीट काड आने सुरू हो जाएंगे एग्जामीनिशन से पंदरा दिन पहले मैं आप लोग के बता आपके सेंटर्स कैसे पढ़ेंगे पूरी डिटेल में आप लोग को देता रहा हूँ ठीक है और इसके अलावा अभी में आप लोग को जो रिटन एक्जाम्स के बारे में भी कुछ बताने वाला हो कि क्या क्या सब्जक्ट किसमें से कौन सी चीजें इंपोर्टेंट से इसक सत्रा-पांच जो लास्ट एक्जाम होगा उसके दो महीने के बाद ही आप लोग के टाइपिंग टेस्ट होगा की आप लोग के लाग लोग के लिगा होगा तो फ्रेंड इस परकार की न्यूज में आप लोग के लिए लाता रहू हूंगा ठीक है यह बहुत अच्छी जो जो प्रिपरेशन अच्छी तरीके से चलती रहे तो मेरे जो नेक्स्ट वीडियो है वह आप लोग के सिलेबस से रिलेटेड है कौन-कौन सी इंपोर्टेंट चीजे आप लोगो पढ़नी चाहिए और क्या है सिलेबस में आपके तो इसकी जानकारी भी मैं आप लोगो दूँ तो फ्रेंट वीडिते हैं इसी प्रकार से नई नहीं जानकारी होगे तो ओके फ्रेंट भार थेंक्यों सी और नेक्स्ट टाइम